प्यारे बच्चों, आज हम हिंदी में वर्ण श बनाना सीखेंगे। ये बना है शा। शा से होता है शंख। बच्चों, शंख मंदिर में बजाया जाता है। ये समुद्र के अंदर पानी में पाया जाता है। शा से होती है शलगम। शलगम बच्चों एक सब्ज़ी होती है। कहते भी हैं, शा से शलगम है गुणकारी, दूर करे सारी बीमारी। शा से शलगम है गुणकारी, दूर करे सारी बीमारी। और शा से होता है शहद। बच्चों, मधुमक्खियाँ पेड़ पर छत्ता बना के शहद देती हैं। शहद बहुत गुणकारी होता है और इसका स्वाद मीठा होता है। चलिए बच्चों, एक बार चित्रों को फिर से दोहराते हैं। शा से शंख, शा से शलगम, शा से शहद। बच्चों, अब शा बनाना सीखते हैं। शा बनाने के लिए ऊपर वाली पंक्ति पर से एक आधा गोला इस तरह से बनाते हैं बच्चों। अब इस आधे गोले के ऊपर वाले सिरे पे एक छोटा सा, बहुत छोटा सा घुमाकर एक गोला इस तरह से बनाते हैं। अब नीचे से एक तिरछी रेखा नीचे वाली पंक्ति तक मिलाकर बनाते हैं। अब इसके थोड़ी सी दूर पर एक सीधी रेखा ऊपर वाली पंक्ति से नीचे वाली पंक्ति तक बनाते हैं। ऊपर वाली पंक्ति पर अब एक लेटी रेखा बना देते हैं। बच्चों, इस तरह बनता है शाह। अपनी कॉपी में बच्चों, आप भी इसी तरह से शाह बनाइएगा।